Hello friends, welcome back to my channel. आज के इस एनालिसिस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं HUDCO SHARE के ऊपर, साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे ट्राइडेंट और DELHIVERY SHARE के ऊपर। इन डिटेल में बात करेंगे, तो आप लोग जो है वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको सभी पॉइंट्स जो है बिल्कुल अच्छे से क्लियर होंगे। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आता है, एनालिसिस अच्छा लगता है, वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। साथ ही साथ अगर आप लोग चैनल पे नए हैं या फिर अभी तक आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और नोटिफिकेशन को क्लिक करके ऑल को भी सिलेक्ट कर लीजिए, जिससे कि आप लोगों को भी लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। अभी अगर हम लोग आगे बात करेंगे उससे पहले कल का अगर आप लोगों ने इस वीडियो को देखा होगा तो ज़रूर आप लोगों को बेनिफिट हुआ होगा, क्योंकि इसमें जो भी स्टॉक्स हम लोगों ने कल के सेशन में डिस्कशन किया था उन सभी स्टॉक्स में आज के सेशन में एक बहुत ही अच्छा तेजी देखने को मिला। साथ ही साथ अगर बात करेंगे पीएसयू बैंक के ऊपर भी, तो पीएसयू बैंक में भी central bank, south Indian bank, इन सभी स्टॉक्स में जो है एक अच्छा तेजी देखने को मिला। तो डेफिनेटली अगर आप रेगुलर वीडियोस को देख रहे हैं, साथ ही साथ अगर आप लोग टेलीग्राम और ट्विटर हैंडल को भी ज्वाइन कर चुके हैं, तो ज़रूर आपको यूज़फुल कंटेंट मिल रहा होगा, जिससे कि आपका पैसा ज़रूर बन रहा होगा। तो चलिए अब हम लोग बात करते हैं स्टॉक के ऊपर। सबसे पहले बात करेंगे HUDCO। HUDCO में आज 20% का अपर सर्किट लगा हुआ था। स्टॉक में हम लोगों का टारगेट ऑलरेडी अचीव हो चुका है, लेकिन बहुत से लोग अब एंट्री कर रहे हैं। तो यहाँ पे एक चीज़ ज़रूर मैं बोलूँगा, जो जितने भी लोग अब एंट्री कर रहे हैं डेफिनेटली आपको कॉशियस होने की ज़रूरत है। अभी अब यहाँ पे एंट्री नहीं करना चाहिए। उसके ऊपर हम लोग डिटेल में चार्ट पे डिस्कशन करेंगे। यहाँ पे अगर बात करेंगे स्टॉक में 20% का अपर सर्किट देखने को मिला और ये अपर सर्किट आज क्यों लगा। सबसे पहली बात, आज जो है बजट डे था, बजट का अनाउंसमेंट हुआ और बजट में अगर बात करेंगे तो फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पे मिडिल क्लास के लिए भी अफोर्डेबल हाउसिंग के ऊपर डिस्कशन किया, जहाँ पे कि या तो वो जो है आपको सरकार दे सकती है उनको घर, या फिर जो है उनको अपना घर बनाने में मदद कर सकती है, यानी कि लोन जो है वो आपको सस्ते रेट पे प्रोवाइड होगा। और HUDCO के लिए बेनिफिट इसलिए होने वाला है क्योंकि HUDCO ऑलरेडी आपको हाउसिंग लोन्स फाइनेंस करता है, बट अब जो है ये आपको बहुत जल्द इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग कंपनी होने वाला है, जिससे क्या बेनिफिट होगा, जितना भी अभी के लिए एनर्जी के सेक्टर में जो भी आपको हो रहा है या फिर और भी काफ़ी सारे इंफ्रास्ट्रक्चर हैं जहाँ पे कि HUDCO लैंड नहीं कर पा रहा था, HUDCO लोन नहीं दे पा रहा था, जैसे ही इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंस कंपनी का आपको अप्रूवल मिलेगा तो HUDCO के लिए सारा जो फील्ड है वो ओपन हो जाएगा, जिससे कि काफ़ी डाइवर्सिफाइड तरीके से ये लोन दे सकते हैं। सरकारी कंपनी है, कम रेट पे लोन देंगे तो डेफिनेटली जो है लोग प्रीफर करेंगे और इसी वजह से जो है HUDCO के शेयर में आज 20% का अपर सर्किट हम लोगों को देखने को मिला। लास्ट 1 मंथ में अगर देखेंगे स्टॉक 62% का रैली कर चुका है और लास्ट 6 मंथ में अगर हम लोग बात करेंगे 224% का रैली कर चुका है। 6 मंथ के हाई पे ट्रेड कर रहा है। याद होगा जितने भी लोग इस स्टॉक को, इस चैनल को फॉलो कर रहे हैं शुरू से, डेफिनेटली उनको याद होगा हम लोग जुलाई अगस्त में डिस्कशन करते थे, तभी HUDCO 50-55 के लेवल पे ट्रेड कर रहा था। इनफैक्ट 47-48 के लेवल पे मैंने ट्विटर हैंडल पे भी शेयर किया हुआ था, ट्विटर हैंडल पे अभी भी आपको मिल जाएगा। साथ ही साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी अपडेट किया हुआ था। तो इसी वजह से जो है आप लोग लगातार जुड़े रहिए, आपको यूजफुल इन्फॉर्मेशन मिलता रहेगा। अब चलिए आगे बात अगर करेंगे शेयर होल्डिंग पैटर्न के ऊपर अगर हम लोग बात करेंगे तो दिसंबर के शेयर होल्डिंग पैटर्न में दिसंबर क्वार्टर में एक इंपॉर्टेंट चेंज हुआ है। प्रमोटर ने अपने शेयर होल्डिंग को यहाँ पर रिड्यूस किया है। प्रमोटर कौन है? Government of India, president of India promoter है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने 6% यहाँ पे अपने स्टेक को रिड्यूस किया है और यहाँ पे जो बाई किया है एफआईआई ने अपने पोजीशन को डबल कर लिया है, ऑलमोस्ट 0.65% से 1.2% हो चुका है उनका। डीआईआई ने यहाँ पे 4.6% के आसपास जो है बाइंग किया है, तो एक अच्छा बाइंग जो है डीआईआई की तरफ से भी हुआ है और रेस्ट जो है यहाँ पे 1.5% वो पब्लिक के द्वारा किया गया है। चलिए अब बात करते हैं चार्ट्स के ऊपर। चार्ट के ऊपर अगर बात करेंगे तो क्लियरली हम लोगों ने डिस्कशन किया था जो ऑल टाइम हाई इसका जब ब्रेकआउट होगा 90 के लेवल के ऊपर स्टॉक में एक शानदार तेजी देखने को मिलेगा। और उससे पहले अगर देखेंगे तो यहाँ पे एक ब्रेकआउट हुआ था, उसके बाद स्टॉक ने रिट्रेसमेंट लेने के बाद यहाँ पे ब्रेकआउट दिया था और इन सभी लेवल्स पे हम लोगों ने डिस्कशन किया हुआ है। प्रीवियसली आपको वीडियोस मिल जाएगा, आप जाके जरूर देख सकते हैं। अभी अगर यहाँ पे देखेंगे प्रीवियस 3 मंथ से कंटिन्यूअसली, ऑफ कोर्स ये आपको फर्स्ट ट्रेडिंग सेशन फरवरी का है तो यहाँ पे अभी मंथ कंप्लीट नहीं हुआ है, बट इस 3 मंथ में यानी कि अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर और जनवरी, इस 3 मंथ में हम लोगों को एक बहुत ही शानदार जंप देखने को मिला है। 100% का तेजी जो है यहाँ पे देखने को मिल चुका है। इनफैक्ट मोर देन 100% का तेजी जो है हम लोगों को अभी तक देखने को मिल चुका है। तो अभी यहाँ पे रिट्रेसमेंट पेंडिंग है, वेट कीजिए, यहाँ पे रिट्रेसमेंट आएगा, हो सकता है और स्टॉक थोड़ा ऊपर जाए उसके बाद रिट्रेस हो, लेकिन यहाँ पे रिट्रेसमेंट पेंडिंग है। अब यहाँ पे आपको निवेश करने के लिए ज़्यादा स्कोप नहीं है, क्योंकि स्टॉक में बहुत ज़्यादा रैली हो चुका है, यहाँ पे कहीं भी आपके पास एक अच्छे लेवल पे स्टॉप लॉस प्लेस करने के लिए नहीं है, आपका रिस्क काफ़ी बड़ा हो जाएगा। इसी वजह से जो है अभी आपको यहाँ पे निवेश नहीं करना चाहिए, थोड़ा सा वेट कीजिए। हो सकता है स्टॉक और थोड़ा ऊपर जाके कंसोलिडेट करे या फिर थोड़ा रिट्रेस बैक करे, उसके बाद आपके पास एक अच्छा अपॉर्चुनिटी बन सकता है। दूसरे स्टॉक के ऊपर बात करेंगे। दूसरा स्टॉक है डिलीवरी। डिलीवरी के स्टॉक में एक शानदार हम लोगों को रिवर्सल पैटर्न का फॉर्मेशन दिख रहा है। स्टॉक जो है 70-80% के रैली के लिए जो है बिल्कुल तैयार है। यहाँ पे एक अच्छा फॉल देखने को मिला, एक बार के लिए यहाँ पे पुल बैक हुआ, वापस से फॉल, और अब यहाँ पे ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है। नेकलाइन का ब्रेकआउट हो रहा है, 450 के लेवल के ऊपर ब्रेकआउट हो रहा है। स्टॉक में एक शानदार तेजी देखने को मिल सकता है। यहाँ पे भी दिसंबर क्वार्टर में डीआईआई ने अपने पोजीशन को इंक्रीज किया है, एफआईआई ने नो डाउट डिक्रीज किया है, बट डीआईआई ने यहाँ पे सिग्निफिकेंटली अपने पोजीशन को इंक्रीज किया है। तो यहाँ पे भी हम लोगों को एक अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। ऊपर की साइड में स्टॉक जो है 600, उसके ऊपर जो है 700 की तरफ जा सकता है। अगर आपके पास ऑलरेडी स्टॉक है होल्ड करके रखें, इनकेस अगर स्टॉक नहीं है तो यहाँ पे जो है आप इस स्टॉक में फ्रेश बाइंग भी कर सकते हैं। लास्ट स्टॉक की बात करेंगे, लास्ट स्टॉक है ट्राइडेंट। ट्राइडेंट के मंथली चार्ट पे अगर देखेंगे तो एक अच्छा हम लोगों को कैंडल का फॉर्मेशन दिख रहा है। स्टॉक ने ऑलमोस्ट यहाँ पे 1 ईयर के हाई के ऊपर क्लोज दिया है। In fact more than 1 year के हाई के ऊपर स्टॉक ने यहाँ पे आपको क्लोजिंग दिया है, ऑलमोस्ट 1.5 ईयर के हाई के ऊपर क्लोजिंग दिया है। बट अभी भी स्टॉक में एक कन्विंसिंग क्लोजिंग नहीं देखने को मिला क्योंकि स्टॉक 50 के लेवल पे रेसिस्टेंस फेस कर रहा है। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। वीकली बेसिस पे आप देख सकते हैं जो वीकली बेसिस पे एक अच्छा ऊपर की साइड से रिजेक्शन देखने को मिला था और उसके बाद से यहाँ पे प्रीवियस 3 वीक से एक इनसाइड कैंडल का फॉर्मेशन दिख रहा है। हम लोग अभी वेट करेंगे, एक बार ये इनसाइड कैंडल का यहाँ पे ब्रेकआउट हो जाए उसके बाद हम लोगों के पास एक अच्छा अपॉर्चुनिटी बनेगा। अगर स्टॉक वीकली बेसिस पे 52, 52.5, 53 इन सभी लेवल्स के ऊपर में क्लोजिंग देता है तो एक अच्छा एंट्री यहाँ पे जो है हम लोगों को मिल सकता है, जो कि ऊपर की साइड में 70 और उसके ऊपर फिर जो है 100 की तरफ लेके जा सकता है। I hope आप लोगों को सही पॉइंट जो है बिल्कुल क्लियर हो गए होंगे। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया हो, एनालिसिस अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।